दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको ये बताएँगे कि कैसे आप टीडीआर फ़ाइल चेक कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप लोग अगर बैंक यहाँ पर चला रहे हैं तो दोस्तों बहुत ज़्यादा ट्रांजेक्शन अगर आप कर रहे हैं अपने बैंक से तो दोस्तों आपको टीडीआर फ़ाइल करना चाहिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताएँगे कि कैसे आप टीडीआर फ़ाइल कर सकते हैं और कैसे आप चेक कर सकते हैं अपना टीडीआर फ़ाइल। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
अगर आपको TDS चेक करना है कि आपके पैन कार्ड पे आपके नाम से कितना TDS आया है तो इसके लिए दोस्तों आपको सिंपली गूगल क्रोम ब्राउज़र पे आना है और यहाँ पर दोस्तों आपको सर्च करना है ई फिलिंग। ध्यान रखना, आपको यहाँ पर सर्च करना है ई फिलिंग इनकम टैक्स। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर e filing income tax search करते हैं तो आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। चलिए दोस्तों, यहाँ पर हम लोग क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होता है। आपको सबसे पहले अनजूम करना है, उसके बाद ये पॉपअप को कट कर देना है। यहाँ पर आप जैसे ही आ जाते हैं तो आप लोग यहाँ से अपने TDS को चेक कर सकते हैं कि आपके पैन कार्ड पे आपके नाम पे कितना TDS आया है और अगर आपका कम TDS है तो आप यहाँ से पैसा रिफंड भी ले सकते हैं। चलिए कैसे यहाँ पर हम लोगों को देखना है। सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर अपना एक यूजर आईडी बनाना है। यूजर आईडी बनाने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है न्यू टू ई फिलिंग। देखिए यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। चलिए यहाँ पर हम लोग टाइप करेंगे। यहाँ पर जैसे ही टाइप करेंगे तो हम लोगों के सामने सिलेक्ट यूजर का नाम आ रहा है, तो यहाँ पर हम लोग सिलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपसे पूछा जाता है कि आपका पैन कार्ड किसी कंपनी के द्वारा बनाया गया है या आपने खुद स्वयं बनाया है। जैसे कि मैंने अपना पैन कार्ड स्वयं बनाया है तो मैं आपको सबसे फर्स्ट वाले ऑप्शन पे हम लोग क्लिक करेंगे। अगर आपका किसी और के द्वारा बनाया गया है तो आप उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद नीचे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको अपना पैन कार्ड ले लेना है। अब आपको अपने पैन कार्ड में से अपना पैन कार्ड का नंबर इस वाले बॉक्स में फिल करना है। उसके बाद पैन कार्ड में जो आपका सरनेम है, यानी कि जो आपका सरनेम है आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद पैन कार्ड में जो आपका मिडिल नेम है आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद फर्स्ट नेम यहाँ पर आपको क्लिक करना है, यानी कि फर्स्ट नेम और मिडिल नेम और लास्ट नेम। जैसे कि मेरा नाम है सुजीत कुमार गुप्ता, यानी कि मैं फर्स्ट में डालूंगा सुजीत, मिडिल में डालूंगा कुमार और सर नेम में डालूंगा गुप्ता, ठीक है। नीचे आपसे डेट ऑफ बर्थ पूछा जाता है, आपका जो भी D D O B date of birth है आपको यहाँ पे फिल करना है। आप कैलेंडर के माध्यम से अपना डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ये जो बॉक्स आपको दिख रहा है इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर पूरे चार स्टेप हैं, आपको चार स्टेप पे यहाँ पर फॉर्म को फिल करना है। चलिए दोस्तों कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। अब दोस्तों आपको यहाँ पर अपना एक पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड एग्जाम्पल के लिए A B C capital letter A रहेगा, उसके बाद B C one two three ऐसे करके आपको पासवर्ड यहाँ पर बनाना है। जब आप पासवर्ड बनाएंगे यहाँ पर ये जो जीरो लेंथ दे रहा है ये ग्रीन हो जाएगा। अगर ये पूरा ग्रीन हो जाए तो समझ लेना ये आपका एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बन चुका है। उसके बाद जो आप यहाँ पर फर्स्ट वाले में पासवर्ड डाल रहे हैं वही सेम पासवर्ड आपको यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर आपसे पूछा जाता है क्वेश्चन, तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर क्वेश्चन फिल करिए। चलिए यहाँ पर क्लिक करेंगे।
यहाँ पर आप जब क्लिक करेंगे तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, आपका जो भी पर्सनल क्वेश्चन है आप यहाँ पर देंगे। जो क्वेश्चन आप देंगे वो क्वेश्चन सिर्फ आपको ही पसंद होगा, क्वेश्चन का आंसर। जैसे कि यहाँ पर दिया गया what is your paid name, तो आपको यहाँ पर देना है what is your mother's middle name. दोस्तों जो भी है आपको यहाँ पर फिल कर देना है। चलिए दोस्तों यहाँ पर हम लोग ये सब फिल करते हैं। ध्यान रखना आपको दो क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है तो आपको दोनों क्वेश्चन का आंसर देना है। यहाँ से क्वेश्चन सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आंसर देंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों यहाँ पर हम लोग ये सब फिल कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देखिए मैंने यहाँ पर पासवर्ड दिया तो ये एकदम ग्रीन हो चुका है। पासवर्ड कैपिटल लेटर ए, जैसे कि एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ बी सी, उसके बाद one two three at the rate last में जरूर लगाना है। जब तक ये ग्रीन नहीं होगा तब तक पासवर्ड आपका मान्य नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पर क्वेश्चन भी दे दिया। अब दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जाता है प्राइमरी नंबर, आपको यहाँ पर अपना एक प्राइमरी नंबर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर प्राइमरी मोबाइल नंबर आपके पास यहाँ पर भी एक आ जाता है ऑप्शन, अगर आप चाहें तो इसे भी फिल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपसे ये पूछा जाता है कि आपने जो मोबाइल नंबर दिया है वो मोबाइल नंबर किसका है। जैसे कि दोस्तों आपका है कि आपके पेरेंट्स का है, सन डॉटर जो भी है, आपको इस पर सिलेक्ट करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर सेल्फ पे क्लिक करूँगा। उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपसे पूछा जाता है प्राइमरी ईमेल आईडी, तो आपको यहाँ पर अपना ईमेल आईडी देना है। उसके बाद नीचे आपको सिलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर भी पूछा जाता है कि आप जो ईमेल आईडी दे रहे हैं ये किसका है, तो दोस्तों यहाँ पर भी हम लोग सेल्फ पे क्लिक करेंगे। चलिए दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना सब एड्रेस देना है। जैसे कि हम लोग इंडिया से इंडिया पर क्लिक करेंगे और दोस्तों आपका जो भी एड्रेस है, ठीक है, सेम एड्रेस आपको देना है अपने पैन कार्ड में देख करके, ताकि दोस्तों कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। चलिए दोस्तों ऊपर का फॉर्म हम लोग फिल कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको जैसे बताया कि आपको अपने विलेज का नाम देना है। यहाँ पर आपके एरिया का जो पिन कोड है आपको वो देना है। चलिए दोस्तों यहाँ पर मैं अपने विलेज का नाम दे देता हूँ सबसे पहले, ठीक है। जो भी दोस्तों आपसे यहाँ पर पूछा जाता है आपको वो फिल करना है। उसके बाद पिन कोड आपको देना है, जो भी आपका पिन कोड है, जैसे कि मैं यहाँ पर देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद नीचे दोस्तों आपको सिलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है, एक मिनट दोस्तों, लोकल एरिया, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एरिया अपना दूंगा और उसके बाद नीचे आपसे पोस्ट पूछा जा रहा है कि आपका पोस्ट ऑफिस क्या है, किस डिस्ट्रिक्ट से है दोस्तों, स्टेट आपका यहाँ पर शो हो जाए। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों इस सब फॉर्म को फिल करके कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने फॉर्म को फिल किया है। उसके बाद मैं कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पर कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे एक पॉपअप आ जाएगा। यहाँ पर आपका जो आपने मोबाइल नंबर यहाँ पर अभी फिल किया वो मोबाइल नंबर आपका शो हो जाएगा। जो आपने ईमेल आईडी फिल किया वो ईमेल आईडी आपका शो हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर ये कह रहा है कि आपके मोबाइल नंबर पे और आपकी ईमेल आईडी पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको वेरीफाई करना होगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपके मोबाइल में यहाँ पर मोबाइल नंबर लगा हुआ है और ये ईमेल आईडी चालू यानी लगा है, ऑन है, तो वहाँ पर ओटीपी जाएगा, वेरीफाई करना होगा। चलिए यहाँ पर कंफर्म का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
कंफर्म के ऑप्शन पे जैसे ही दोस्तों क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो चुका है। ओटीपी हम लोगों का यहाँ पर फिल करना है, जो ईमेल आईडी पे आएगा उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करेंगे, जो मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा यहाँ पर फिल करके वैलिड पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों ये सब फिल करते हैं हम लोग। अब आप देख सकते हैं आपका यहाँ पर यूजर आईडी और आपका यहाँ पर सब बन चुका है। दोस्तों ट्रांजैक्शन आईडी आपको यहाँ पर मिल चुका है। उसके बाद जो यूजर आईडी होता है ये आपका यहाँ पर जो पैन कार्ड होता है वही आपका यूजर आईडी हो जाता है। पासवर्ड जो ने, जो आपने बनाया, जो मैंने आपको बताया कि जो आप पासवर्ड बनाएंगे वो पासवर्ड आपका हो जाता है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोगों का यहाँ पर TDS का जो है दोस्तों यूजर आईडी पासवर्ड बन चुका है। उसके लिए हम लोगों को सबसे फर्स्ट नंबर पे यहाँ पर सबसे ऊपर हम लोगों को मिलता है लॉगिन का ऑप्शन, क्योंकि बिना लॉगिन से हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन पर हम लोग क्लिक करेंगे। आपको मैं जैसे स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ आपको हमें सिर्फ फॉलो करना है। अब उसके बाद यहाँ पर आपको अपना यूजर आईडी देना है। उसके बाद दोस्तों जो आपने यहाँ पर पासवर्ड बनाया उस पासवर्ड को आपको यहाँ पर फिल करना है। ये जो आपको कैप्चा दिख रहा है ये कैप्चा आपको नीचे वाले ऑप्शन पे फिल करना है, ये जो नीचे वाला बॉक्स दिख रहा है। उसके बाद दोस्तों आपको लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। चलिए दोस्तों लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं ये सब फॉर्म फिल करके। अब दोस्तों आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है, जहां पर आपको अपने पैन कार्ड का नाम शो हो जाएगा। यहाँ पर आपका यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ शो हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड का नंबर फिल करना है। आधार कार्ड के नंबर में दोस्तों जो भी आपका नाम है यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद दोस्तों आई है ओनली ईयर और बर्थ आईडी कार्ड, इस पर आपको फिल करके या तो दोस्तों आप इस पर भी फिल, इस पर फिल करिए नीचे वाले पे, इसके टर्म एंड कंडीशन को फॉलो करिए। उसके बाद लिंक नाउ पे क्लिक कर सकते हैं, या तो दोस्तों आप लेटर पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। तो सिंपली दोस्तों मैंने वहाँ पर लेटर कर दिया, मैं उसे बाद में भर सकता हूँ, आप भी उसे बाद में भर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ से आप TDS का रिटर्न जो फॉर्म होता है यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ से आप बहुत से फॉर्म जो होते हैं बहुत से अप्लाई कर सकते हैं जो TDS का होता है, ठीक है। तो हम लोगों को TDS का जो देखना है कैसे देखेंगे, उसके लिए हम लोगों को सबसे पहले माई अकाउंट का ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबसे ऊपर आपको माई अकाउंट का ऑप्शन दिख रहा है, ये देखिए मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये देखिए इस पर आपको टैप करना है। यहाँ पर टैप करेंगे तो आपको सबसे फर्स्ट नंबर पे एक यहाँ पर लिंक मिलता है, view form twenty six A S tax credit, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है, जहाँ पर आपसे बताया जाता है कि अगर आप यहाँ पर जब क्लिक करते हो कंफर्म पे तो आपको एक नए साइट पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों कंफर्म के ऑप्शन पे हम लोग क्लिक कर लेते हैं। अब दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर क्लिक कर लेना है। ये देखिए I agree जो ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद प्रोसीड के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके आना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका TDS कितना आया है। देखिए यहाँ पर लिखा गया है क्लिक व्यू टैक्स क्रेडिट, ठीक है। चलिए यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। सबसे पहले दोस्तों हम लोगों को ईयर चूज करना है। यहाँ पर हम लोग ईयर चूज करेंगे।
चलिए दोस्तों ईयर हम लोग चूज करेंगे, जिस भी ईयर का आपको चेक करना है आप उस ईयर को चूज कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर 2020-2021 को चूज कर लेता हूँ। नीचे आपको व्यू एस पे क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों सॉरी दोस्तों, चलिए मैं व्यू एस पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप किस लैंग्वेज में देखना चाहते हैं, टेस्ट या एच टी एम एल। तो सिंपली दोस्तों हम लोग यहाँ पर एच टी एम एल को सिलेक्ट कर लेंगे। एच टी एम एल को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे मिलता है व्यू डाउनलोड्स का ऑप्शन, ठीक है। अब आपको इस पर टैप कर देना है। यहाँ पर दोस्तों जैसे ही टैप करेंगे तो आप लोगों को नीचे यहाँ पर मिल जाता है आपका TDS कितना है दोस्तों, सब आपको शो हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं 2020-2021 का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्टिव है दोस्तों, आपका नाम और सब शो हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों नीचे जैसे ही आप आएंगे तो दोस्तों आपका सब TDS शो हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर मेरा बिल्कुल भी नहीं शो हो रहा है क्योंकि दोस्तों मैं यहाँ पर कुछ भी मतलब कि पैसे का लेन देन ज़्यादा मैं नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। अब दोस्तों ये किस लिए काम आता है मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों बहुत से लोग यहाँ पर बैंक लेके चलाते हैं, जैसे बीसी पॉइंट चलाते हैं तो लोग दोस्तों महीने में बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शन करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसलिए उन लोगों का TDS हो जाता है, यानी कि उन लोगों को पैसा पे करना होता है TDS से, और बहुत से लोगों का ऐसे ही हो जाता है तो वो लोग अपना TDS वापस भी ले सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सब कुछ शो हो जाता है। अगर आपको किसी और सन का देखना है तो आपको सिंपली ऊपर आ जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको सन को सिलेक्ट कर लेना। एग्जाम्पल दोस्तों यहाँ पर मेरे में कोई भी TDS नहीं है, मैंने कोई भी चीज़ परचेज नहीं की है, इसलिए यहाँ पर कुछ नहीं शो रहा है। अगर आपने बहुत सी चीज़ परचेज की है, ख़रीदे हैं, तो आप लोगों का दोस्तों यहाँ पर शो हो जाएगा, ध्यान रखना। दोस्तों अगर यहाँ पर मैं ख़रीदा होता तो मुझे यहाँ पर शो होता तो मैं आपको बहुत से ऑप्शन और बताता, ठीक है। तो यहाँ पर मैं चलिए 2018 2019 पे क्लिक करूँगा। उसके बाद दोस्तों व्यू पे क्लिक करेंगे, एच टी एम एल पे क्लिक करेंगे, व्यू डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करेंगे। अगर दोस्तों आपका TDS रिफंड करना है, जो भी रिटर्न करना है, तो दोस्तों आप एक्सपोर्ट एस पी डी एफ पे क्लिक करके इसे रिफंड करा सकते हैं, ठीक है। दोस्तों व्यू डॉक्यूमेंट्स पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे सब डेटा फिर से आपके सामने शो हो जाएगा कि आपने क्या-क्या किया है, ठीक है। तो दोस्तों आप कुछ इस प्रकार से ही अपना TDS देख सकते हैं अपने स्मार्टफोन में। दोस्तों अगर आपको TDS का यहाँ पर कुछ भी और नॉलेज चाहिए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, इससे ज़्यादा नॉलेज हम आपको और भी देने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करेंगे ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करना, और अगर आप लोग ऐसे ही वीडियो देखना पसंद करना चाहते हो तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस करना। चलिए दोस्तों मिलते हैं एक ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। बाय बाय, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।